नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Freeksha circle में स्वागत है। ये आपका हिस्ट्री का इंट्रो वीडियो है। हम लोग आज हिस्ट्री के बारे में कुछ बेसिक जानकारी सीखेंगे, जैसे कि इतिहास के जनक किसे कहा जाता है, अतीत का अध्ययन क्या है आदि। आइए देखते हैं। इतिहास का जनक हेरोडोटस को कहा जाता है। अब देखते हैं कि भारतीय अतीत का अध्ययन क्या है। आज हम लोग भारतीय अतीत का अध्ययन करेंगे। भारतीय अतीत के अध्ययन को इतिहासकारों ने सरलता के लिए तीन भागों में बांट दिया है। प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल को ही हम लोग इतिहास कहते हैं। आइए जानते हैं कि प्राग ऐतिहासिक काल क्या है। प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक से तात्पर्य है कि जब मनुष्य ने लिपि अथवा लेखन कला का विकास नहीं किया था, अर्थात वह काल जिसमें मानव जीवन का कोई लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं था। यानी कि हम कह सकते हैं कि प्राग ऐतिहासिक काल वह काल होता है जिसमें न तो कोई लिखित साक्ष्य मिला है और ना ही उसे अभी तक पढ़ा जा सका है। उस काल को हम लोग प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं। प्रागैतिहासिक शब्द का निर्माण कैसे हुआ है, आइए देखते हैं। प्राग ऐतिहासिक शब्द का निर्माण दो शब्दों से मिलकर हुआ है, प्राग प्लस ऐतिहासिक। इसका अर्थ होता है इतिहास से पहले का काल, यानी कि जो इतिहास से पहले का समय था उसे हम लोग प्राग ऐतिहासिक काल के नाम से जानते हैं। इस काल को आदिम सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। जो प्राग ऐतिहासिक काल है इसको आदिम सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। इसके अंतर्गत पाषाण युगीन सभ्यताएं आती हैं। इतिहासकारों ने पाषाण युगीन सभ्यताओं को तीन भागों में बांटा है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। नंबर दो, आदि ऐतिहासिक काल। जानते हैं कि आदि ऐतिहासिक काल क्या है? वह काल जिसमें लिपि के स्पष्ट प्रमाण मिले हों पर उसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, उसे आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। जैसे कह सकते हैं कि वह काल जिसमें हमें लिखित साक्ष्य तो मिले हैं किंतु अभी तक उसे पढ़ा नहीं जा सका है, उस काल को हम लोग आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। जैसे सिंधु सभ्यता के में लिपि का प्रमाण मिला है। सिंधु सभ्यता में जो लिखित साक्ष्य मिले हैं हमें, किंतु उनके अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। ओके, आइए जानते हैं कि ऐतिहासिक काल या इतिहास, जिसे हम लोग इतिहास कहते हैं। आइए देखते हैं कि इतिहास क्या है। जिस काल का अतीत लिखित साक्ष्यों में विदित होता है, जिनको पढ़ा जा सका है, उसे ऐतिहासिक काल कहते हैं। यानी कि ऐसा काल जिसके लिखित साक्ष्य मिले हैं और उन्हें पढ़ा भी जा सका है, उस काल को हम लोग ऐतिहासिक काल या इतिहास कहते हैं। इसके अंतर्गत क्या आता है? वैदिक सभ्यता से लेकर वर्तमान तक का अतीत जो होता है वो हमारे ऐतिहासिक काल में आता है। ओके, आइए देखते हैं कि कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हिस्ट्री के बारे में। इतिहास शब्द तथा हिस्ट्री शब्द में अंतर। बहुत ज़्यादा लोग कंफ्यूज रहते हैं कि इतिहास और हिस्ट्री क्या है। लोग बोलेंगे कि हिस्ट्री भी वही है और इतिहास भी वही है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि सूक्ष्म अंतर होते हैं कुछ, देखते हैं वो कौन कौन से अंतर हैं। इतिहास शब्द का निर्माण संस्कृत भाषा के तीन शब्दों से हुआ है, इति प्लस हा प्लस अस, जिसका अर्थ होता है ऐसा ही निश्चित रूप से था, यानी कि हम कह सकते हैं कि हाँ कंफर्म है कि ऐसा हुआ है। ओके, अब देखते हैं कि हिस्ट्री क्या है। हिस्ट्री शब्द यूनानी भाषा के हिस्टोरिया से बना है। किससे बना है? हिस्टोरिया शब्द से हिस्ट्री बना है। ये कैसा शब्द है? तो यह एक यूनानी शब्द है जिसका अर्थ होता है खोज, अनुसंधान या अन्वेषण। जो हिस्टोरिया शब्द है इसका अर्थ होता है अनुसंधान या अन्वेषण। या हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि शोध से प्राप्त ज्ञान भी कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में हम कहें तो कह सकते हैं कि शोध से प्राप्त ज्ञान भी कर सकते हैं। हिस्ट्री शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस ने किया था। हेरोडोटस को ही इतिहास का जनक भी कहते हैं। चार सौ चौरासी से पूर्व जन्मे इतिहास के जनक हेरोडोटस की एकमात्र प्राप्त रचना द हिस्टोरिया है, जो भ्रामक कहानियों से भरी पड़ी है। ओके दोस्तों, ये आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। ये आपका इंट्रो वीडियो था। नेक्स्ट क्लास आपकी हिस्ट्री की प्रथम क्लास रहेगी। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। ओके, तब तक बाय बाय दोस्तों।